Hello everyone, welcome to agriculture and GK. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से ICAR IARI technician exam जो आपका होने वाला है उसके लिए हिस्ट्री के कुछ most important multiple choice question discuss करूंगा। दोस्तों, सोशल साइंस के पार्ट में क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये क्वेश्चंस किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो इन क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिएगा या इनको याद कर लीजिएगा अच्छे से। और अगर आप चैनल पर नए जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, जिससे आपको क्लासेस की अपडेट सबसे पहले मिल सके। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको फ्री में क्लासेस की अपडेट और नोट्स दिया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन नंबर एक है आपका, the ruler of India during Nadir Shah invasion was. Nadir Shah के आक्रमण के दौरान भारत के शासक थे। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा मोहम्मद शाह। क्वेश्चन नंबर दो क्या है आपका, the Mughal emperor taken prisoner by Nadir Shah was. Nadir Shah द्वारा कैदी बनाकर लाए गए मुगल सम्राट निम्न थे। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा मोहम्मद शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the first Sukta of the Rigveda is developed to. Rigveda का प्रथम सूक्त इनके लिए विकसित किया गया है। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा अग्नि। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है आपका, in which year was Chhatrapati Shivaji Maharaj crowned as the Maratha king. Chhatrapati Shivaji Maharaj को किस वर्ष में मराठा राजा के रूप में ताज पहनाया गया था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा नाइन सिक्सटीन सिक्सटी फोर, सोलह सौ चौंसठ में। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है आपका, out of the following four options choose the odd one. निम्नलिखित चार विकल्पों में से विषम को चुने। तो इसमें दोस्तों जो विषम आपका है वो हरियाणा हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो आपका हरियाणा है ये आपका मॉडर्न इंडिया का वर्ड है, एक राज्य है। और जो दोस्तों तीन और दिए हुए हैं ये आपके एनिशियंट इंडिया के राज्य थे।
और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप ICAR IARI technician exam की प्रिपरेशन अच्छे से करना चाहते हैं तो आप हमारा ये व्हाट्सएप पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको केवल डेढ़ सौ रुपीज़ पे करना पड़ेगा। वन फिफ्टी रुपीज़ पे करके आप ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर दिया हुआ है, उस नंबर को आप चेक करिए और उस नंबर पर वन फिफ्टी रुपीज़ भेज करके उसका स्क्रीनशॉट मुझे व्हाट्सएप पर भेजिए उसी नंबर पे, तो आपको इस ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा और इस ग्रुप में आपको नोट्स दिया जाएगा एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसके अलावा आपको गाइडेंस और इंटरव्यू में भी आपकी हेल्प की जाएगी, तो आप हमारा ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से करना है तो आप हमारे ये मॉक टेस्ट ले सकते हैं। Agriculture & GK ने आप सभी के लिए ICAR IARI technician exam की टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है। इन टेस्ट सीरीज का प्राइस पड़ेगा आपको केवल four hundred rupees. Four hundred rupees में आपको ten full length mock test मिल जाएंगे, जो कि मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस पर बेस्ड हैं और जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ था उनके द्वारा बनाए गए हैं। ये आपके बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश में रहेंगे ये मॉक टेस्ट। इसमें आपकी ऑल इंडिया रैंक बनेगी और हमारे ऐप Agriculture & GK पर एक फ्री डेमो टेस्ट भी अवेलेबल है। वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर सकते हैं, वहां से आप फ्री डेमो टेस्ट दे सकते हैं और अगर आपको वो टेस्ट अच्छा लगता है तो आप इन मॉक टेस्ट को परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों, इन मॉक टेस्ट को देने के बाद आपको इनकी पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगी। तो दोस्तों, इस तरह से कुल आपके एक हज़ार जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो इससे आपकी तैयारी काफ़ी अच्छे से हो सकती है। तो आप इन मॉक टेस्ट को बाई कर सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका जो सिक्स है वो क्या है? Which of the following queen reigned Jammu and Kashmir. निम्नलिखित में से कौन सी एक रानी ने जम्मू और कश्मीर में शासन किया था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा दिद्दा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Krishnadeva Raja was the ruler of Vijayanagar empire between. Raja Krishnadeva Vijayanagar साम्राज्य के शासक इतनी अवधि के लिए थे। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा fifteen zero nine to fifteen twenty nine, पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी के बीच में ये शासक थे यहाँ के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? During the Delhi sultanate the designation मुकद्दम और चौधरी वास यूज्ड फॉर। दिल्ली सल्तनत के दौरान पद मुकद्दम या चौधरी का इस्तेमाल इनके लिए किया जाता था। दोस्तों जो हम ये क्वेश्चंस करा रहे हैं, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी लिखते रहिए। मैंने इसके आंसर को हाइड कर रखा है, तो आपको अगर इसका आंसर पता हो तो इस, इसके आंसर को आप कमेंट बॉक्स में लिखते रहिए। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा विलेज हेडमैन। गांव के सरपंच को दोस्तों जो है मुकद्दम या चौधरी कहते थे दिल्ली सल्तनत के दौरान। क्वेश्चन नंबर नौ क्या है आपका दोस्तों? Find out the Chola king who conquered Maldives. Maldives पर विजय प्राप्त करने वाले चोल राजा को ज्ञात करें। तो इसका दोस्तों जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा राजा राजा चोला वन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was the founder of Kanva dynasty? Kanva वंश का संस्थापक कौन था? जो दोस्तों आपका कण्व डायनेस्टी था, कण्व वंश था, इसका संस्थापक आपके वासुदेव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, who defeated the confederacy of Vrijji and laid the foundation of the political supremacy of Magadha? किसने व्रजी के महाजनपद को हराया और मगध की राजनीतिक सर्वोच्चता की नींव रखी? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा अजात शत्रु। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? During the later Vedic period one of the following collected taxes. उत्तरकालीन वैदिक काल में निम्न में से कौन एक, निम्न में से एक कर जिसे वसूला जाता था? तो दोस्तों उत्तर वैदिक काल में जो है आपका भागा दूघा दूधा, भागा दूधा नाम का दोस्तों एक कर था, उसको जो है वसूलते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The highest judicial officer in the sultanate was called. सल्तनत में उच्चतम न्यायिक अधिकारी को क्या कहा जाता था दोस्तों? तो दोस्तों उसको कहते थे आपका काजी उल कुज्जत। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? During the early years of Akbar's reign which of the following nobles served as the regent? Akbar के शासन काल के शुरुआती वर्षों में निम्नलिखित में से कौन सा कुलीन मनुष्य उसके शासक के रूप में कार्य करता था? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा बैरम खान।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The only conquest of Ashoka made after he become king is mentioned in which of the following edicts. राजा बनने के बाद अशोक की एकमात्र जीत का उल्लेख उनके किस अध्यादेश में किया गया है? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा रॉक एडिक्ट जो है आपका थर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? To whom is the Gayatri Mantra dedicated. Gayatri मंत्र किसे समर्पित है? तो ये दोस्तों आपका जो है सावित्री, जो दोस्तों सौर्य के देवता हैं, उनको जो है समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Ashoka sent his messenger for the propagation of his policies of Dhamma to. Ashoka ने अपने दूतों को धम्म की नीतियों के प्रसार के लिए यहाँ भेजा था। तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा सीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Bimbisara under whom Magadha emerged as the major terrestrial power in the sixth century BC belong to. Bimbisara जिनके अधीन मगध छठी शताब्दी ईसा पूर्व में एक प्रमुख क्षेत्रीय शक्ति के रूप में उभरा था, उनका संबंध किस वंश से था? तो दोस्तों आप इनके ऑप्शन देख लीजिए और आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखिए। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा हर्यक डायनेस्टी, हर्यक वंश। नेक्स्ट क्या है आपका? After the death of Prophet Muhammad his political authority was transferred to. पैगंबर मोहम्मद की मृत्यु के बाद उनके राजनीतिक अधिकार को इन्हें स्थानांतरित कर दिया गया था। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा उम्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? After Tamil next oldest literature of the language of Dravidian family is. Tamil के बाद द्रविड़ परिवार की भाषाओं में सबसे प्राचीन है। तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा कन्नड़। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The Buddhist text Visuddhimagga was written by. बौद्ध पाठ वसुद्धिमग इनके द्वारा लिखा गया था। इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा बुद्ध घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Who was the propounder of Sufi philosophy of Wahdat ul Wujud. Wahdat ul Wujud के सूफी दर्शन का प्रचारक कौन था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा इब्न अल अरबी।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Who among the following revolutionaries escaped gallows and was given life imprisonment? निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से कौन फांसी से बच निकला और उसे आजीवन कारावास दिया गया? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा सच्चिदानंद सच्चिदानाथ सन्याल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Who among the following founded the Hindu college in 1817? निम्नलिखित में से किसने 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना की? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा डेविड हरे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who among the following Iranian ruler was the first to invade India in 518 BC? 518 ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने वाले ईरानी शासकों में प्रथम कौन था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा डेरियस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? When was the national anthem Jana Gana Mana adopted by Constituent Assembly? राष्ट्रगान जनगण मन को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? इसको दोस्तों अपनाया गया था आपका चौदह जो है आप सॉरी चौबीस जनवरी 1950 को, फोर्टीन जनवरी 1950 को। और दोस्तों जो आपका ये जनगण मन है इसके जो रचयिता थे दोस्तों ये आपके रविंद्रनाथ टैगोर जी थे। और रविंद्रनाथ टैगोर जी ही दोस्तों भारत के प्रथम जो है आपका नोबेल प्राइज़ विनर थे लिटरेचर में। और इसके अलावा दोस्तों जो ये जनगण मन है, इसके अलावा दोस्तों आपका जो बांग्लादेश का नेशनल एंथम है अमार सोनार बांग्ला, उसको भी जो है आपके रविंद्रनाथ टैगोर जी ने ही लिखा था। तो इस तरह से दो कंट्री के नेशनल एंथम को रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Whose reign saw two decisive battles, the third battle of Panipat and the battle of Buxar. किस शासनकाल में दो निर्णायक युद्ध हुए, पानीपत का तीसरा युद्ध और बक्सर का युद्ध? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा आलम शाह सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
On what basis has the time span of Harappan civilization now been fixed between 2300 BC and 1750 BC? किस आधार पर 2300 बीसी और 1750 बीसी के बीच हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता का समय तय किया गया था? तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा radio carbon dating C fourteen. Next question क्या है? Which is the most accepted date of the composition of Rigveda? Rigveda की रचना की सबसे स्वीकार्य दिनांक कौन सी मानी जाती है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा 1500 BC to 1000 BC. Next question क्या है? Which among the following Muslim rural stock coin stamped with the image of goddess Lakshmi? निम्नलिखित मुस्लिम शासक में से किसने देवी लक्ष्मी की आकृति छापकर सिक्कों को मुद्रित किया था? इसका उत्तर आपका हो जाएगा मोहम्मद गौरी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Which of the following is not true about the teaching of Dayanand Saraswati? Dayanand Saraswati की शिक्षाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य नहीं है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा कर्मकांड और पुरोहिताई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following Vedas was now earliest composition? निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन रचना थी? इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऋग्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following was the most important industry of the Harappan at Lothal and Chanhudaro? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा बीड़ बनाना। जो आपका बीड़ बनाना है ये लोथल और जो चन्हुदड़ो में हड़प्पा का जो प्रमुख उद्योग था वो बीड़ बनाना था, बीड़ मेकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Which present archaeological site represent the Mauryan capital Pataliputra? कौन सा वर्तमान पुरातात्विक स्थल मौर्य राजधानी पाटलिपुत्र का प्रतिनिधित्व करता है? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा Kumarhar. Next question, the first printing press was established by? प्रथम प्रिंटिंग प्रेस इनके द्वारा स्थापित की गई थी। इसका उत्तर आपका हो जाएगा गुटनबर्ग।
Next question, Razia was the Sultan of Delhi from. Razia Delhi की सुल्तान थी। ये आपकी जो है 1236 से 1240 के बीच दिल्ली की सुल्तान रही थी। और जो राजिया थी ये जो है भारत की प्रथम जो है महिला शासिका थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which architectural building was dedicated to Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki? Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki को कौन सा वास्तुकला भवन को समर्पित किया गया था? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा कुतुब मीनार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? An efficient system of espionage was developed during the administration of dash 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 के प्रशासन के दौरान गुप्तचारी जासूसी की एक कुशल प्रणाली विकसित की गई थी। इसका उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों मौर्यास, मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In which annual session of Indian National Congress both National Congress and Muslim League united? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों गुट एकजुट हो गए? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा Lucknow session of the National Indian Congress in 1916। 1916 के जो आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन दोस्तों हुआ था लखनऊ में, उसमें जो है ये दोनों गुट एक हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who became the Nawab of Bengal as a result of victory in the battle of Plassey? Plassey की लड़ाई की जीत के परिणाम स्वरूप बंगाल के नवाब कौन बने? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा मीर जाफर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who is the author of most important biography of Chaitanya bearing the title Chaitanya Rachit Amrita? Chaitanya की सबसे महत्वपूर्ण जीवनी का लेखक कौन है जिसमें चैतन्य रचित अमृता का शीर्षक है? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा कृष्णदास कविराज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was the first women president of the Indian National Congress? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ये दोस्तों आपकी जो है एनी बेसेंट जी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was the author of book Harshacharita? Harshacharita का ले, पुस्तक का लेखक कौन था? इसके दोस्तों लेखक थे आपके बाण। नेक्स्ट क्या है? Who defeated the last king of Avanti and annexed it with the state of Magadha? Avanti के आखिरी राजा को किसने पराजित किया और उसे मगध राज्य के साथ हड़प लिया? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा शिशुनाग। नेक्स्ट क्या है आपका?
Who among the following wrote their own memories? निम्नलिखित में से किसने अपनी यादें लिखी? अकबर, हुमायूं, जहांगीर। तो इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा केवल थ्री, मतलब दोस्तों केवल जो आपके जहांगीर थे उन्होंने जो है अपनी यादें लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका? Who among the following Pallava king built the Kailasnath temple of Kanchi? निम्नलिखित में से पल्लव राजाओं में से किसने कांची में कैलाशनाथ मंदिर बनाया? इसका दोस्तों तो उत्तर आपका हो जाएगा Narasimha Rao Varman second. Next question क्या है? Hoshang Shah was the ruler of. Hoshang Shah किसके इसके शासक थे? ये दोस्तों आपके मालवा के शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? When did the English capture Delhi? अंग्रेजों ने दिल्ली पर कब्जा कब किया था दोस्तों? तो ये आपका जो है 1803 में किया था। नेक्स्ट क्या है? When did Alauddin Khilji ascend the throne? Alauddin Khilji सिंहासन पर कब आरोहित हुए? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा 1296, बारह सौ छियानबे ईस्वी में दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी जो है वो सिंहासन उनको मिला था। नेक्स्ट क्या है आपका? Where was the Justice Party started? Justice Party कहाँ शुरू हुई थी? ये आपकी दोस्तों तमिलनाडु में शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Dahsala system was based on the reform undertaken by. Dahsala प्रणाली इनके द्वारा प्रारंभ किए गए सुधारों पर आधारित थी। इसका उत्तर आपका हो जाएगा टोडरमल। नेक्स्ट क्या है आपका? The only source of early Vedic civilization is. प्रारंभिक वैदिक सभ्यता का एकमात्र स्रोत है। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा ऋग्वेदा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? The temple of Deogarh near Jhansi and the sculptures in the temple at Garhwas near Allahabad remain important specimen specimen of the. Jhansi के पास देवगढ़ का मंदिर और इलाहाबाद के पास गढ़वास मंदिर में बनी मूर्तियां निम्न में से किस महत्वपूर्ण कला की अवशेष हैं? तो ये दोस्तों आपका हो जाएगा गुप्त कला की ये जो है अवशेष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The book Indica was written by. पुस्तक इंडिका का किस कौन लिखा था दोस्तों इसको? तो इसको दोस्तों आपका जो है मेगस्थनीज ने इसकी रचना की थी। जो इंडिका नाम की पुस्तक है, ये काफ़ी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट होता है, तो इसको आप एकदम रट लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The Satnamis who Rebelled in the time of Aurangzeb and occupied the town of Narnaul was followers of. Satnamis जिन्होंने औरंगजेब के समय विद्रोह किया और नर, नरनौल शहर पर कब्जा कर लिया, वे इनके अनुयायी थे। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा कबीर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The greatest invention of Palaeolithic people was. पाषाण काल में लोगों का सबसे बड़ा आविष्कार था अग्निया फायर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The term Batta is associated with. शब्द बत्ता निम्न में से संबंधित है। ये दोस्तों आपका सेना से संबंधित है। नेक्स्ट क्या है आपका? The Nanda dynasty was overthrown by whom. Nanda वंश किसके द्वारा परास्त किया गया था? चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका? The national calendar based on the Saka era with Chaitra as its first month and a normal year of 365 days was adopted from. Shaka Samvat के आधार पर राष्ट्रीय कैलेंडर में चैत को प्रथम महीना माना जाता है और और इस दिनांक से 365 दिनों के सामान्य वर्ष को अपनाया गया। इसको दोस्तों आपका ट्वेंटी सेकेंड मार्च 1957 को, 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को दोस्तों जो आपका शक संवत था इसको अपनाया गया था राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The famous Jain temple at Dilwara was build by. Dilwara के प्रसिद्ध जैन मंदिर इनके द्वारा निर्मित किए गए थे। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा चालुक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The first metal discovered and used by ancient people was. प्राचीन लोगों द्वारा खोजी और उपयोग की जाने वाली पहली धातु थी। ये दोस्तों आपकी तांबा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The guru of Tansen who helped in developing his musical talent was. Tansen के गुरु जिन्होंने उनकी प्रतिभा, उनकी संगीत प्रतिभा को विकसित करने में मदद की, वे थे स्वामी हरिदास दोस्तों थे। नेक्स्ट क्या है आपका? The Hindu widows remarriage act was passed in the year. Hindu विधवा का पुनर्विवाह अधिनियम वर्ष में पारित किया गया था। ये दोस्तों आपका जो है 1856 में इसको पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The Rashtrakutas were the feudatories of the. Rashtrakuta इनके सामंत थे। ये दोस्तों आपके चालुक्य के सामंत थे। नेक्स्ट क्या है आपका? The first Tirthankara according to Jain tradition was, Jain परंपरा के अनुसार प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव। नेक्स्ट क्या है आपका? The ancient India the designation Vaniya was used for. प्राचीन भारत में पदनाम वनिया का उपयोग इनके लिए किया गया था। इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा a class of hereditary merchant, वंशानुगत व्यापारियों का एक वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Large plantations were generally under the ownership of European, which was not an important plantation in nineteenth century. बड़े बागान आमतौर पर यूरोपीय लोगों के स्वामित्व में थे। उन्नीसवीं शताब्दी में कौन सा महत्वपूर्ण बागान नहीं था? मिर्च या पेपर का बागान दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या हो जाएगा? Vande Mataram our national song was written by. हमारा राष्ट्रगीत वंदे मातरम इनके द्वारा लिखा गया था, बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा दोस्तों ये लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका? With reference of Pala dynasty which of the following is not correct. Pala राजवंश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा गोविंद पाल पाल वंश के संस्थापक थे, ये दोस्तों इसमें सही नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा? What was the name of reform movement in 1849 in Maharashtra. Maharashtra में अठारह सौ उनचास के सुधार आंदोलन का क्या नाम था? इसका दोस्तों नाम था परमहंस सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, What was the root cause the religious movement in India during sixth century BC. छठवीं शताब्दी बीसी के दौरान भारत में धार्मिक आंदोलनों का मूल कारण क्या था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा sacrifice of cattle on the large scale due to Vedic practices. वैदिक प्रथाओं के कारण बड़े पैमाने पर मवेशियों का बलिदान। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? What was the term used for jagirs by Marathas. मराठाओं द्वारा जागीर के लिए क्या शब्द इस्तेमाल किया गया था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा सरंजाम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
Dupleix was recalled in 1754 due to the initial defeat of French army in which of the following war. 1754 में फ्रांसीसी सेना की शुरुआती हार के साथ निम्न युद्धों में से किसमें डुप्लेक्स को वापस बुला लिया गया था? इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा second Karnataka war. Next question क्या है आपका? Harappan civilisation belong to. Harappa सभ्यता किससे संबंधित थी दोस्तों? तो जो हड़प्पा सभ्यता इसका तो संबंध था आपका कांस्य युग से, या ब्रॉन्ज जो आपका एज था इससे इसका संबंध था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? According to which religion nirvana और salvation depend on right belief, right knowledge and right action. किस धर्म के अनुसार निर्वाण या मोक्ष इस बात पर निर्भर करता है? सही विश्वास, सही ज्ञान, सही कार्य। इसका दोस्तों उत्तर आपका हो जाएगा जैन धर्म। नेक्स्ट को है आपका? Vasco da Gama discovered the new and all sea route from Europe to India and landed on seventeenth May 1494 at. Vasco da Gama ने यूरोप से भारत के नए और समस्त समुद्री मार्ग की खोज की और 17 मई 1498 को यहाँ पहुँचे। ये दोस्तों कालीकट पहुँचे थे चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी को। और दोस्तों ये एक पुर्तगाली जो है आपके नाविक थे। नेक्स्ट क्या है? To which Indian goes the credit of initiating the theory of drain of wealth. किस भारतीय को धन निष्कासन सिद्धांत के रूप शुरू करने का श्रेय दिया जाता है? दादा भाई नौरोजी जी को जो है इसका श्रेय दिया जाता है। नेक्स्ट क्या है आपका? Which Anglo Mysore war came to an end with the treaty of Mangalore. Mangalore की संधि के साथ कौन सा आंग्ल मैसूर युद्ध खत्म हो गया? सेकेंड एंग्लो मैसूर वार, दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध। नेक्स्ट क्या है आपका? Which of the following statement is incorrect regarding to Mansabdari system in the Mughal administration in India. Bharat में मुगल प्रशासन की मनसबदारी प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा it was introduced only in military setup. इसे केवल सैनिक सेटअप के में स्थापित किया गया था। ये दोस्तों इसमें गलत था। नेक्स्ट क्या है आपका? Which of the following statement is incorrect with reference to Indian art and architecture. निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय कला और वास्तुकला के संबंध में गलत है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा मध्य भारत में परमार शासकों ने खजुराहो में एक शानदार मंदिर परिसर का निर्माण किया।
नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following statement is incorrect about economic life of common people under Mughal ruler rule in India. Bharat में मुगल नियम के तहत आम लोगों के आर्थिक जीवन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा मुद्रा प्रणाली में वास्तु विनिमय वस्तु विनिमय प्रणाली का स्थान लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका, which of the following was not one of the three jewels of Buddhism. निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के तीन रत्नों में एक नहीं था? इसका उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों अहिंसा। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following season of Indian National Congress witnessed the, uh, the defeat of the proposal of the council entry which led to the formation of Congress Khilafat Swaraj Party. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्न सत्रों में किसने परिषद की प्रविष्टि की प्रस्ताव की हार देखी जिसके आधार पर कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का निर्माण हुआ था? इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा गया सीजन 1922, गया सत्र 1922 में दोस्तों ये हुआ था। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा question, which of the following is are orthodox school of Hindu philosophy. भारतीय दर्शन शास्त्र इंडियन फिलॉसफी के निम्नलिखित स्कूलों में से कौन रूढ़िवादी हैं? न्यासा, मीमांसा, सांख्य, योग, वैशेषिक। तो इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा जो ये सभी दोस्तों हैं ये सभी आपके जो है क्या हैं, रूढ़िवादी हैं। न्यासा, मीमांसा, सांख्य, योग और वैशेषिक ये सभी दोस्तों रूढ़िवादी हैं। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following is not true regarding Mughal painting. निम्नलिखित में से कौन मुगल चित्रकारी के बारे में सत्य कथन नहीं है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा Mughal school of painting Babur के शासनकाल में आरंभ हुई, ये दोस्तों इसमें सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of these belong to Astik school of thought. निम्नलिखित में से कौन सा विचार के आस्तिक स्कूल से संबंधित है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा वेदांता। नेक्स्ट क्या है आपका, which Veda is collection of sacrificial formulas. कौन सा वेद बलिदानों सूत्रों का संग्रह है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा यजुर्वेद। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following sultans brought the Ashokan pillar to Delhi. निम्नलिखित में से कौन सा एक सुल्तान अशोकन स्तंभ को दिल्ली लाया था? इसका उत्तर आपका हो जाएगा फिरोज तुगलक। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following Vedas is not part of Vedatrayi? निम्नलिखित में से कौन सा वेद वेदत्रयी का हिस्सा नहीं है? अथर्ववेद। नेक्स्ट क्या है आपका? Which Persian king did Chalukyan king Pulakeshin second send his embassy to? Chalukya राजा पुलकेशन द्वितीय ने किस फारसी राजा के पास अपना राजदूत भेजा था? Khusro second. Next question, which personality is mentioned in the Buddhist text Milinda Panha? बौद्ध पाठ मिलिंद पन, पन्हा में किस व्यक्तित्व का उल्लेख किया गया है? नागसेना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which Sufi saint was put to death by Jalaluddin Khilji for attempting a rebellion rebellion? Jalaluddin Khilji ने विद्रोह का प्रयास करने के लिए किस सूफी संत को मार डाला था? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा सिद्दी मौलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which battle resulted in a complete Macedonian victory and the annexation of the Punjab? पूर्व मैसिडोनियाई जीत और पंजाब के कब्जे के परिणाम स्वरूप कौन सी लड़ाई हुई? इसका उत्तर आपका हो जाएगा battle of Hydaspes, Hydaspes की लड़ाई। Next question, Mitakshara a commentary on law book of Yajnavalkya was written by? Mitakshara Yajnavalkya की कानून पुस्तक पर एक टीका को इनके द्वारा लिखा गया था, विज्ञानेश्वर के द्वारा दोस्तों इसको लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तबाकत ए नासिरी द्वारा लिखा गया था। Tabaqat e Nasiri was written by Minhaj e Siraj द्वारा दोस्तों इसको लिखा गया था। Next question, Apattika and Avasyaka Sutras describe the religious ideas of which king? Apattika और आवश्यका सूत्र किस राजा के धार्मिक विचारों को वर्णित करते हैं? अजात शत्रु को के दोस्तों धार्मिक विचारों को ये वर्णित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In medieval India Bandobast system और Dahsala system were known as the land revenue systems introduced by whom among the following? मध्यकालीन भारत में बंदोबस्त प्रणाली और दहसाला प्रणाली को निम्नलिखित में से किसके द्वारा पेश की गई भूमि राजस्व प्रणाली के रूप में जाना जाता है? तो इसका उत्तर आपका दोस्तों हो जाएगा अकबर और तोडरमल Todarmal. Next question, मुद्रा शास्त्र का अर्थ है स्टडी ऑफ कॉइन, सिक्कों का अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Who are the first chief minister of trilingual Bombay Presidency in 1947? 1947 में त्रिभाषी बॉम्बे प्रेसिडेंटी प्रेसिडेंसी के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो वो आपके दोस्तों बीजी शेख जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The lion capital of Sarnath belong to which of the following king? Sarnath की शेर की राजधानी निम्नलिखित में से किस राजा से संबंधित है? ये दोस्तों आपकी अशोक से संबंधित है। तो दोस्तों ये थे आपका ICAR IARI technician exam का मॉडल पेपर 12। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने इस वीडियो में डिस्कस करें। ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए जो आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं। और इसके अलावा दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको हमारी प्रीवियस क्लासेस देखनी है तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ से आप वो क्लासेस देख सकते हैं। Thank you so much, God bless you all. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।